आदरणीय सभापति जी, आज नया संसद भवन देश के लिए एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक फैसले का साक्षी बन रहा है। अभी पार्लियामेंट लोकसभा में एक बिल प्रस्तुत किया गया है, वहां पर चर्चा होने के बाद यहां भी आएगा। नारी शक्ति के सशक्तिकरण की दिशा में जो पिछले अनेक वर्षों से महत्वपूर्ण कदम उठाए गए, उसमें एक अत्यंत महत्वपूर्ण कदम आज हम सब मिलकर के उठाने जा रहे हैं।
मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष हुआ, हाँ वालों के पक्ष हुआ।
Honorable members, the motion is adopted by a majority of the total membership of the House and by a majority of not less than two-thirds of the members of the House present and voting. The bill is passed by the constitutionally required majority.
ये न समझो कि हम सदा के हारे हैं, राख के नीचे अब भी जल रहे अंगारे हैं।
हम्म। नमस्कार, मैं हूँ प्रतिभा चंद्रन। नवभारत मल्टीमीडिया में आप सबका स्वागत है। हमारे साथ है महाराष्ट्र विधान परिषद की उपसभापति डॉक्टर Nilam Gorhe और हम बात कर रहे हैं महिला आरक्षण विधेयक, जो नई संसद के सदन में पहला विधेयक पारित हुआ है लोकसभा में। नीलम जी, किस तरह से देखती है, क्योंकि एक बहुत अहम कदम है, लंबी लड़ाई थी ये विधेयक लाने तक की।
अ, महिला आंदोलन में जब गांव की महिला इकट्ठा आती है तो उनके लिए कुछ गाने हमारी नेता स्त्रीवादी मूवमेंट की उन्होंने बनाए थे। उसमें दो पंक्तियां हैं, ये न समझो कि हम सदा के हारे हैं, राख के नीचे अब भी जल रहे अंगारे हैं।
हम्म। वाह, क्या बात है। <laughs>
त्याच्यामुळे अ, एक जी स्त्रियांच्या मनामध्ये अपेक्षा होत्या, जो जो उम्मीदें थी और जो उनकी उमंग थी कि वो लोग चाहते थे कि वो निर्णय प्रक्रिया में आए, कि अपने गांव में क्या हो रहा है, अपने इलाके में क्या हो रहा है, अपने जिले में क्या हो रहा है, वो कहाँ चाहती है कि कुआं बने, कहाँ चाहती है कि उनको सुरक्षा की मदद मिले, कौन से गांव तक वो जाना चाहती है।
जो उम्मीदें थी काफी सारी, जी,
अभी महिलाओं के लिए बहुत हर मुश्किल विहार स्वातंत्र है, निर्णय है, परिवार के निर्णय है, बच्चे या बच्ची का कब शादी होगा ये सवाल है। इतना भी नहीं कि कौन से बैंक में उसको अकाउंट खोलना है, इससे लेकर बहुत मुसीबतों का सामना कई महिलाओं को करना पड़ता है।
हम्म।
लेकिन दूसरी ये भी बात है कि कई महिलाएं आर्थिक दृष्टि सक्षम हो चुकी है और ये चाहती है कि वो उनकी नौकरी में उनको ज़्यादा जिम्मेदारी मिले या जिस जगह वो काम कर रहे हैं, क्योंकि अभी हमने देखा कि एक तिहाई आरक्षण पहले हो गया था स्थानिक स्वराज्य संस्थाओं में,
स्थानिक स्वराज्य।
जी।
बाद में वो ग्रास रूट डेमोक्रेसी में फिफ्टी परसेंट तक हो गया।
हम्म।
महिलाएँ मेयर बनी, उसमें भी आरक्षण आया, महिला गटनेता बनी। तो उसके कारण सभागृह का मैं सोचती हूँ कि रंग भी बदल गया और भाषा भी बदल चुकी और उसी के साथ साथ जो सवाल आते हैं या जो चर्चाएँ होती है, उसमें भी महिलाओं का सहभाग अच्छा रहा है।
चर्चाएँ होती है।
ये कई बार कहा जाता है कि सरपंच पति होते हैं या किस तरीके से परिवार के पुरुष उनको नियंत्रित करते हैं, लेकिन ये भी बात मैंने देखी, मेरा खुद का निरीक्षण है कि पूरे महिलाओं से अगर 50 परसेंट महिला है तो उसमें की 20-25 परसेंट महिलाएँ अपने विचार से ही काम करती है।
काम करती है।
बाकी कुछ महिलाएँ ऐसे हो सकती है कि जो बहुत ही अवलंबित्व है उनका, या उनको काम की जानकारी नहीं है, या उनको इतना अवसर नहीं है, इतना मौका नहीं है, और इसके लिए वो शायद किसी पर डिपेंड रहते हैं। लेकिन मैंने उसके बारे में एक सॉल्यूशन भी बताया था हर विभागीय आयुक्त जी को और जिलाधिकारियों को कि महिला लोकशाही दिन आप बनाइए।
हम्म।
लोकशाही दिन हर मंडे को होता है एक बार पूरे महीने में। तो मैंने ये सोचा था और बताया था कि महिलाओं के लिए हर सोमवार के दिन आप दोपहर दो घंटा उनके लिए समय दीजिए, क्योंकि उनको अगर मार्गदर्शन मिलेगा किस तरीके से योजनाओं को वो ला सकते हैं, तो वो अपने आप प्रशासन के साथ में सहयोग लेते हुए फिर ये जो गांव के नेता लोग हैं उनसे भी काम करवाने के बजाय खुद काम कर सकते हैं।
हम्म।
और मैं बहुत खुश हूँ कि हर विभागीय आयुक्त ने और कई डिस्ट्रिक्ट्स में जिलाधिकारियों ने इसमें मुझे 22 डिस्ट्रिक्ट्स में सहयोग दिया, तो इससे भी फायदा हो सकता है।
हम्म।
और अगर आपके प्रेक्षक हिंदी भाषिक एरिया में सुनते हैं तो वहाँ पे भी मैंने देखिए कहीं पे महिला डीएम है, जब महिला डीएम गांव में जाती है तो वो महिलाओं को आगे करते हैं।
हम्म। आगे कर।
तो इसके लिए मैं ये चाहती हूँ कि ये आरक्षण का स्वागत सभी ने करना जरूरी है, क्योंकि पंतप्रधान मोदी जी ने जो धाडस दिखाया है, जो विचार क्षमता दिखाई है, जो महिलाओं पर विश्वास व्यक्त किया है, उसमें जिन महिलाओं ने काम किया था गए कई सालों से, फिर वो महिलाओं के, श्रमिक महिलाओं के साथ हो, मजदूर महिलाओं के साथ हो, महिला शिक्षा के लिए काम किया होगा, तो उन महिलाओं के प्रति जो सम्मान उन्होंने दिखाया है वो मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है और वो महिलाओं को उत्साहित करने वाला है।
हम्म। आज़ादी का अमृत महोत्सव हम मना रहे हैं, 75 साल। अगर हम महिला आरक्षण विधेयक के मामले में पीछे जाए तो हमें आज़ादी मिलने के बाद 40 साल बाद उन्नीस सौ सत्तासी में पहली बार विचार हुआ इस पर, और एक समिति नियुक्त की गई थी मार्गारेट अल्वा जी के नेतृत्व में राजीव गांधी जी ने, और उसके बाद में ये जो विधेयक है कई बार संसद की चौखट पर पहुंचा और उसको वापस लौटना पड़ा। कई बार हंगामे भी हमने देखे हैं कि जिस तरह से राज्यसभा में एक बार तो ये हुआ था कि बाउंसर्स तक बुलाने पड़े थे, ये भी हालत हुई थी क्योंकि राज्यसभा में देवेगौड़ा सरकार ने जब ये रखा था। इन सारे उतार चढ़ाव से आते हुए जो अब हुआ, तो कहीं ना कहीं ये भी है कि एक स्थिर सरकार भी है इसलिए निर्णय हो पा रहा है, या सभी पार्टीज ने भी एक तरह से स्वागत करना चाहिए कि इसको समर्थन दिया। लेकिन इसका इम्प्लीमेंटेशन का जब बात आएगी तब किस तरह से, कई सारी आशंकाएं हैं सबके मन में कि किस तरह से होगा, क्या होगा, क्योंकि क- कई पार्टियां तो ये भी बोल रही थी कि पार्टी के अंदर आप आरक्षण दीजिए, ना कि जनरल रखिए। तो ये सारे मसले पर आप किस तरह से देखती है?
देखिए, पार्टियों में आरक्षण का सवाल है तो पार्टियों में आरक्षण देने के लिए इनको किसने रोका था?
हम्म।
मैं अभी जिस पार्टी में देखती हूँ तो उसमें तो महिला नेता एक भी नहीं थी।
हम्म।
अभी एकनाथ जी शिंदे ने मुझे नेता की जिम्मेदारी सौंपी और मैं पहली महिला नेता हूँ शिवसेना में।
जी जी।
तो जो लोग इतने सक्षम होके उपसभापति मैं बन सकती हूँ लेकिन नेता नहीं बन सकती थी।
हम्म।
तो सिर्फ पद का सवाल नहीं है, आपको किस नजरिए से समाज देखेगा वो आपके पोस्ट पर निर्भर होता है।
हम्म। हम्म।
दूसरी मुसीबतें तो हर कानून में आती है, पॉक्सो हो, रेप का, का बारे में कानून हो या महिलाओं को प्रॉपर्टी में हिस्सा मिलने के कानून हो, उसमें अमल में लाने के लिए तो कई मुसीबतें होती है, क्योंकि पुरुषी एक पुरुष प्रधान मानसिकता भी है, उसी के साथ साथ इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म उसमें अमल में लाने वाली जो यंत्रणा है वो भी बहुत दुर्बल है, बहुत गांवों तक हम देखेंगे थे। तीसरी जो बात है कि महिलाओं तक अभी तक पहुंचा ही नहीं है कि वो आरक्षण की जगह उस कौन सी होने वाली है। तो ये तो सब पुनर्रचना आयोग के सामने रखा है, लेकिन उसमें से कुछ रास्ता निकल कर अगर जल्दी से शुरुआत होती तो, तो अच्छा था। लेकिन मुझे क्या लगता है हर प्रश्न के दो दो तरफ से हम देख सकते हैं।
जी।
इसमें महिलाओं को भी तैयारी करने को समय थोड़ा मिल सकता है, क्योंकि वो तैयार तो है लेकिन कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी होगी, किस तरह कैसे होगा, वो जब तक स्पष्ट नहीं है तब तक तैयारी नहीं हो सकती।
हम्म। हम्म।
पार्टी के लिए समय मिलेगा थोड़ा कि और काडर अपना मजबूत बनाए कि जो लोग लड़ने के लिए तैयार हो ऐसे लोगों को साथ में लेकर वो काम कर सकते हैं।
हम्म।
तीसरी बात है कि जब वो लड़ाई करना चाहते हैं तो कौन सी एजेंडा पर वो लड़ेंगे, क्योंकि हर जगह पे महिला ही सामने होगी।
हम्म।
जब पुरुष के खिलाफ में कोई लड़ता है तो बात अलग रहती है, अभी महिलाओं के सामने महिला आएगी तो किस तरीके से महिलाओं का एहसास वो जीत पाएगी, ये भी बहुत बड़ा सवाल है। तो मुझे लगता है लेकिन अगर पुनर्रचना में कॉन्स्टिट्यूएंसी की संख्या बढ़ती है और अगर वो बैलेंस बैलेंस होता है, समतोल तरीके से अगर होता है, तो ये हो सकता है कि थोड़ा बहुत तो परिवर्तन होगा ही, लेकिन इसमें जो महिला आएगी तो हर व्यक्ति सिर्फ परिवार की अगर हर पार्टी देगी तो मुझे लगता है कि अपने आप ये कानून जो है वो पराभूत हो जाएगा।
हम्म। होगा।
तो जो महिलाओं को बिल्कुल राजकीय एक पार्श्वभूमि नहीं है, ऐसे महिलाओं के बारे में सोचते हुए इसके हम स्वागत करना चाहिए। और कुछ लोग कहते हैं कि हम ये आरक्षण नहीं लेंगे, तो मुझे तो स्वागत लगता है, ठीक है, उनको नहीं लेना है वो बात अलग है। अगर उनके नाम से वो पूरा नाम निकाल देंगे तो फिर उनको पता हो जाएगा कि उनकी समाज में क्या हैसियत है।
किस तरह से जी बिल्कुल।
इसके लिए मुझे लगता है कि इस तरीके से बात करना, ये तो हर एक का चॉइस है किस तरीके से काम करना है।
अ, अभी की अगर हम स्थिति देखें तो केवल 8% औसतन अगर है महिलाएँ हैं, प्रतिनिधित्व है, बहुत कम है, 75 साल की अगर तुलना में। कहीं न कहीं राजकीय ब- जो पार्टियाँ थी उनकी अनास्था थी, अ, जो संसद में बैठे हुए लोग थे उन्होंने भी जिस तरह से बर्ताव इस विधेयक को बार-बार रोकने के लिए किया वो, तो असुरक्षितता की भावना है या महिलाओं के प्रति पूरे समाज की एक तरह से धारणा है कि ये लेडी बॉस नहीं होनी चाहिए। तो क्या लगता है आपको कि क्या ये धारणा थी पूरी?
देखिए, मुझे थोड़ा-सा लगता है कि हर स्टेट में परिस्थिति में थोड़ा बहुत फ़र्क है, क्योंकि जैसे महिला न्यायाधीश बनने लगी, जैसे महिला जिलाधिकारी बनने लगी, तो धीरे-धीरे लोगों को ये समझ में आया। लेकिन वो तो उनको अलग नज़रिए से देखते हैं कि वो तो स- अ, एक साहेब है उनकी।
हुँ।
लेकिन आप अगर रास्ते में जाओगे और कुछ स्टेट्स का मैं नाम नहीं लेना चाहती हूँ, लेकिन वहाँ पे मैंने देखा है आप रास्ते में चल रहे हैं, तो कोई भी आपको हाथ से ऐसा ढकेल के जा सकता है।
निकल जाता है, जी।
ऐसे मतलब मैंने घाट पर देखा है, कई जगह पे मंदिरों में देखा है, कोई भी जाके आपको टैप करके बात कर लेगा कि चलो आप अ, हट जाओ यहाँ से, इस तरीके से बात होती है।
हाँ जी, सही।
तो मतलब एक तुम महिला होने के कारण एक डिसएडवांटेज है उसको हर जगह पे और वो समाज की मानसिकता बदलाव लाने के लिए बहुत समय जा सकता है।
हुँ, हुँ।
और दूसरी बात है कि ये जो संघर्ष करने की जो स- अ, नौबत आती है, तब उसके कारण भी समाज उसको ही कोसता है कि ये हर जगह जाके झगड़ा कर रही है।
हुँ।
लेकिन उसको क्यों ऐसा होता है, क्यों उसको गिस- गुस्सा आता है, इसके बारे में कोई नहीं बात करता है। और ये जो बात हो गई तो मुझे लगता है कि एक ये भी कारण हो सकता है कि महिलाओं को बॉस वगैरह करने के बजाय उनके जो ए, विश्वास में होने वाले जो उनके अ, ये है सर्जेंट्स है, कैप्टन्स है, उनको बदल के दूसरी महिला आएगी तो नेताओं की भी उन पर बहुत डिपेंडेंसी होती है, तो वो पैसे का भी व्यवहार रहता है।
जी। हुँ। जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये पैसे के बारे में तो लोगों को लगता है डर थोड़ा-सा कि औरत ना बोलेगी तो क्या होगा, लेकिन अभी औरतें भी बहुत कुछ कर रही है अलग, गलत बातें जो है वो, वो पुरुषी वर्चस्व का ही चौखट को सँभाल रही है कई जगह पे, ये भी हम देख रहे हैं।
हुँ। हुँ, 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 हुँ। हुँ।
लेकिन फिर भी ये सब व्यवहार करने के साथ में हिंसाचार अ, आर्थिक शक्ति और चारित्र हनन, ये 3 मुद्दों को साथ में लेते हुए महिलाओं को हर बात के बारे में अ, लोग उनको क्रिटिसाइज़ करते हैं।
हुँ। डर लग
मैंने एक इलेक्शन में तो देखा था प्रतिभा जी, वो एक अ, इलेक्शन था नगर जिले में, एक औरत खड़ी थी, तो वो सामने खड़ा रहने वाला जो आदमी था कैंडिडेट, वो क्या बोलता था कि इसको तो ये उसकी उम्र ज़्यादा है, इसका तो अभी पीरियड चला गया है, तो अभी वो औरत ही नहीं है, तो ऐसे औरत ही नहीं है, ऐसे औरत के सामने मैं खड़ा रह के तो मैं तो जीतने वाला हूँ, क्योंकि बोलो तुम लोग मर्द हो कि नहीं सब।
हुँ। हुँ। ओह! हुँ।
तो दिस इज़ द वे इस तरीके पर जाकर इस तरीके से जलील करना किसी को, इस तरीके से इतना घटिया मैं बोलूँगी, ये बदतमीज बातें इलेक्शन में पब्लिक मीटिंग में होती है।
कि क्या मानसिकता है। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
और मैं देखती हूँ पंद्रह पंद्रह दस दस हजार लोग उनको ताली पीट के सपोर्ट करते हैं, वो चुन के आया आमदार।
हम्म, हम्म।
अभी ऐसा विधायक अगर है तो उसको तो विरोध होने वाला ही है, वो, वो विरोध ही करने वाला है। इसके लिए मुझे लगता है हर पार्टी को एक निर्णय करना बहुत जरूरी है कि कौन सा, एक आचार संहिता बहुत जरूरी है विधायकों के लिए, ऐसा मुझे लगता है।
विरोधी करने वाले। हम्म, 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 हम्म। और एक है दूसरा एक भी बात रहेगी कि महिलाएं अ, उनको टिकट तो मिलेगा, लेकिन उनमें भी उनकी जो क्षमता है उसको बढ़ाने के लिए उनका एक तरह से ट्रेनिंग, उनका सब ओरिएंटेशन अच्छा हो कि वो मेरिट पे। आप अगर चलाती है तो आप एक लंबे अरसे से काम करती है महिलाओं के लिए, तो आप जिस तरह से सदन जिस कॉन्फिडेंस के साथ चलाती है, सुमित्रा महाजन जी ने जिस तरह से सदन चलाया, तो ये जब पूरा काम करके काम के बलबूते पर जो आगे आती है, उनका एक अलग रुतबा, उनका एक्सपीरियंस दिखाई देता है। अ, उसके लिए महिलाओं के स- पूरा जो सक्षमीकरण होना चाहिए, वो प्रक्रिया कैसी लगती है आपको कि वो करना ज़रूरी है पहले, अ, या फिर नहीं तो अ, किसी के परिवार की है इसलिए राजनीति में चली आई, फिर उसको चुन के लाना, वही सारी बातें।
जहाँ तक मैं महिलाओं और पुरुष विधायकों से बात करती हूँ तो मुझे दो तरीके के लोग दिखाई देते हैं। कई लोग जो है वो प्रशिक्षण को बहुत ही सीरियसली लेते हैं, गंभीरतापूर्वक लेते हैं, आदर करते हैं और वो चाहते हैं कि उनको और पढ़ने मिले क्योंकि वो और आगे अच्छा काम करना चाहते हैं।
हम्म, हम्म।
लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं कि मराठी में जो कहावत है क्या निम्मा हल्दी लिया और उससे बोले अभी मैं सफ़ेद हो जाता हूँ, तो उनको लगता है अभी ये विधायक हो गए मतलब उनको सब मालूम हो गया।
हाँ। करेक्ट। हम्म।
तो ये एक प्रवृत्ति है, विधायक है, पार्षद है, सबके बारे में।
हम्म, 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 हम्म।
तो प्रशिक्षण एक जिम्मेदारी है, सिर्फ पार्टीज की नहीं है, पार्टीज की भी है, गवर्नमेंट की भी है और मुझे लगता है समाज की भी है कि वो लोग उनको प्रशिक्षण करें।
हम्म।
लेकिन सबसे ज़्यादा प्रशिक्षण हमारा समाज करता है। जब एक बार पता हो जाता है कि ये नहीं चलेगा, कि हमको मालूम नहीं है, मैं नहीं कर सकती, मैं फ़ोन खुद नहीं लगाऊंगी, मैं मेरे पास नंबर नहीं है, तो ये नहीं चलेगा। तो ये जैसे पता हो जाता है तो धीरे-धीरे लोग समझ में आता है कि हमको लोगों तक पहुंचना है, काम करना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण तो ये बात है कि जनता से जो प्रशिक्षण होता है उसके साथ खुद का स्टडी होना चाहिए, खुद पढ़ना चाहिए, फिर वो अखबार हो, किताब हो, और पढ़ने के बाद में कृति के साथ में उसको जुड़ना चाहिए।
हम्म।
ये
मैंने अमूमन देखा है कि आप खुद सारे खुद के नोट्स निकालती है, चाहे कुछ भी करना हो, ऐसे नहीं होता कि आपके लिए कोई बनाता है और फिर वो आप पढ़ती है, ऐसे नहीं होता।
जी। जी।
तो इसी तरह कहीं ना कहीं सारा महिलाओं का एक फोरम भी हो, बियॉन्ड पार्टी हो कि एक दूसरे को सहायता करे और सभी का एक मेरिट बढ़े?
मैं अ, ऐसा मेरा विचार है, मैं कुछ इंस्टीट्यूशन से बात कर रही हूँ, जैसे कि पार्लियामेंट में हमारा कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन है, उनके भी सामने मैंने बात रखी है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
फिर नेशनल लेजिस्लेटिव ये है हमारा कॉन्फ्रेंस है कि जो एमआईटी स्कूल ऑफ गवर्नमेंट के साथ में काम करते हैं, तो जिसमें महिला विधायकों से मेरी बात हो गई है और हम लोग ये ज़रूर सोच रहे हैं कि उनको बात करने के लिए, ओरिएंटेशन के लिए, उनको जानकारी देने के लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स वाले जो मुद्दे हैं उसकी जानकारी देने के लिए और कुछ ना कुछ तरीके से मिलने के लिए हम लोग प्रोग्राम्स लें।
हम्म, जी। हम्म। हम्म।
और मैं पूरे हिंदुस्तान में हम तीन ही महिला प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स हैं, तो इसके लिए बहुत कम संख्या है, वो तो फाइव परसेंट भी नहीं है, तो इसके लिए लेकिन इसमें बारे में कई छह राज्यों में जहाँ विधान परिषद है, जैसे कि कर्नाटक है, आंध्रा है, तेलंगाना है, बिहार है, यूपी है और महाराष्ट्र है, तो यहाँ के विधान परिषद के अध्यक्ष, सभापति और उपसभापति मुझे उन्होंने कहा है कि हम लोग ज़रूर सब मिल के काम करेंगे परिषद के बारे में जहाँ तक सवाल आता है तो।
जी। बिल्कुल नहीं। हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
और सभा के लिए तो मुझे एक उम्मीद है कि राहुल जी नार्वेकर और हमारे बाकी जो विधायक है वो सहयोग देंगे तो महिला विधायकों के लिए ये काम हो सकता है। लेकिन हर पार्टी के लीडर पर बहुत निर्भर है कि वो प्रशिक्षण को कितनी अहमियत देते हैं, कितना महत्व देते हैं।
अहमियत देते जी जी बिल्कुल। नीलम ताई, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। नवभारत के साथ में बात कर रही थी नीलम ताई। आज़ादी के अमृत काल में संसद के नए भवन में जो पहला विधेयक लोकसभा में पास हुआ वो महिला आरक्षण का था। एक बहुत अहम कदम है। आगे पूरा सफर कैसा रहेगा ये तो देखने वाली बात होगी, लेकिन सक्षम महिलाएं अगर सदन में पहुंचेगी तो कहीं ना कहीं महिलाओं की जो पूरी स्थिति है उसमें काफी बदलाव आ सकते हैं।